अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha Medical Education. आज इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं muscles of the lateral compartment of the leg, जिसको हम क्या बोलते हैं, peroneal muscles. इन peroneal muscles में हमारे पास आता है peroneus longus and the peroneus brevis. दो मसल्स होते हैं lateral compartment of the leg के। सो उसकी हम अटैचमेंट्स देखेंगे, जिसमें उसका origin, insertion, nerve supply और Action देखेंगे। उसके बाद हम इसका क्लिनिकल भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो आता है हमारे पास पेरोनियस लोंगस मसल है, उसका origin देखते हैं। जो दोनों हमारे पास peroneal muscles हैं, बेसिकली उनकी अटैचमेंट्स में हमारे पास या origin में हमारे पास कौन सी बोन इन्वॉल्व होगी, मेनली फिब्यूला बोन इन्वॉल्व होगी। सो lateral compartment है तो लेटरल साइड की बोन कौन सी होती है हमारे पास, fibula bone. So fibula bone की शेफ्ट और उसका हेड वगैरह जो है वहाँ से इसका origin होगा पेरोनियस, peroneal muscles का। और insertion में हमारे पास आएंगी मेटाटार्सल्स बोन। सबसे पहले जो है वो हमारे पास क्या है, हेड ऑफ फिब्यूला, मीन जो फिब्यूला बोन है उसके हेड से origin होता है पेरोनियस लोंगस मसल का। उसके अलावा upper one third and posterior half of the middle one third of lateral surface of shaft of fibula. इस बात का क्या मतलब है हमारे पास, ये जो ओवरऑल हमने ये रीजन पढ़ा है ये कहाँ पर है हमारे पास, lateral surface of shaft of fibula. Mean जो फिब्यूला की शेफ्ट तो है ही, लेकिन उसकी लेटरल सरफेस, सो उसके ऊपर किस तरह से पार्टीशन है हम उसको देखते हैं। ये हमारे पास लेटरल सरफेस हमने ड्रॉ की है, उसका अपर वन थर्ड है, ठीक है, इतना पार्ट वहाँ से origin होगा। उसके अलावा जो मिडल वन थर्ड है उसका पोस्टीरियर हाफ, मीन जो मिडल वन थर्ड है उसकी भी हम पार्टीशन कर देते हैं। एक होगी हमारे पास एंटीरियर साइड और एक होगी पोस्टीरियर साइड। ओवरऑल ये कौन सी सरफेस है फिब्यूला बोन की, शेफ्ट की, ये है हमारे पास lateral surface. So lateral surface के ऊपर कौन कौन सा पार्ट है, अपर वन थर्ड है, उसको भी शेडेड कर देते हैं, ठीक है, इस तरह से यहाँ से origin होता है। उसके अलावा जो पोस्टीरियर मिडल वन थर्ड का पोस्टीरियर पार्ट है, मीन ये इतना पार्ट जो है मिडल वन थर्ड पूरा नहीं, उसका पोस्टीरियर हाफ, इतने पार्ट से हमारे पास origin होता है पेरोनियस लोंगस मसल का, lateral on the lateral surface of shaft of fibula, ठीक है, इतना पार्ट हो गया, ये हो गया हमारे पास origin. अभी देख लेते हैं इसका insertion. Insertion हमारे पास कहाँ होता है, lateral side of base of first metatarsal bone. जो फर्स्ट मेटाटार्सल बोन है उसकी लेटरल साइड पे जो बेस वाला पार्ट है वहाँ पे इसका insertion होता है। And adjoining part of the medial cuneiform bone. Basically जो फर्स्ट मेटाटार्सल बोन है वो किसके साथ एडजॉइन कर रही होती है, क्यूनिफॉर्म बोन के साथ। बेसिकली हमारे पास जो मेटाटार्सल बोन है, कौन सी फर्स्ट मेटाटार्सल बोन है वो किसके साथ आर्टिकुलेट कर रही होती है, पीछे हमारे पास टार्सल बोन। कौन सी टार्सल बोन, क्यूनिफॉर्म बोन के साथ। जो क्यूनिफॉर्म बोन का एडजॉइनिंग पार्ट है और जो मेटाटार्सल बोन की लेटरल साइड है बेस की, वहाँ पर insertion होता है हमारे पास पिरोनियस लोंगस मसल का। अब हम देख लेते हैं इसकी Nerve supply को। Nerve supply में आती है सुपरफिशियल पेरोनियल नर्व। बेसिकली जो कॉमन पेरोनियल नर्व है उसकी टू ब्रांचेज होती हैं, superficial peroneal nerve and the deep peroneal nerve. So superficial peroneal nerve जो है वो पिरोनियस मसल या lateral compartment of the muscles को सप्लाई करती है। नेक्स्ट इस, इसका देख लेते हैं Action. उसमें आता है हमारे पास evertor of the foot and it maintains the longitudinal and the transverse arch of the foot. Eversion movement हमारे पास कौन सी होती है, हम इसको फुट कंसीडर कर लेते हैं। ये क्या है हमारे पास फुट है, ठीक है, और ये कौन सा जॉइंट है, एंकल जॉइंट है। सो इस पे हमारे पास जो एंकल जॉइंट होता है वहाँ पर होती है two movements, dorsiflexion and the plantar flexion. जो डोर्सल साइड को करेंगे इस तरह से वो डोर्सी फ्लेक्शन होगी और नीचे को होगी प्लांटर फ्लेक्शन। उसके अलावा हमारे पास फुट की भी टू मूवमेंट्स होती हैं, वो होती है inversion and the eversion. So जो इन साइड को करेंगे वो होगी इनवर्जन और जो हम फुट की बाहर को मूवमेंट करेंगे वो होगी ईवर्जन। सो जो ईवर्टर ऑफ द फुट है वो क्या है, पिरोनियस लोंगस। इसका मतलब ये क्या करवाएगा, ईवर्जन करवाएगा, मीन, अ, फुट की जो है वो लेटरल साइड की मूवमेंट करवाएगा। इनके नेम से ही सारी की सारी चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाएंगी। लेटरल साइड का मसल है, सो कौन सी बोन इन्वॉल्व होगी, लेटरल साइड की बोन, वो है फिब्यूला बोन। और जो मेटाटार्सल बोन है उसकी भी लेटरल साइड है और मूवमेंट भी कौन सी है, लेटरल साइड की ही है, मीन ईवर्जन है, इनवर्जन नहीं है। सो लेटरल से ही सब चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाती हैं। अब हम देख लेते हैं पिरोनियस ब्रेविस मसल को। ये क्या, ये कहाँ से अराइज होता है, ओरिजिनेट होता है, anterior half of the middle one third and whole of the lateral surface of shaft of fibula. Mean एक बात है कि लेटरल सरफेस जो है वो पूरी की पूरी है, ठीक है, shaft, lateral surface of shaft of fibula. और उसके अलावा क्या है, anterior half of one third, mean जो एंटीरियर साइड है उसका मिडल वन थर्ड है, ठीक है, मिडल वन थर्ड। सो इसका दो जगहों से हमारे पास origin होता है और हमारे पास जो इंटरमस्कुलर सेप्टा है वहाँ से भी पिरोनियस ब्रेविस जो है वो राइज होता है, anterior and posterior intermuscular septa of the leg. Intermuscular septa क्या होते हैं, बेसिकली फेशिया होते हैं जो मसल्स के कंपार्टमेंट बनाते हैं। सो क्या है, एंटीरियर एंड जो पोस्टीरियर सेप्टा जो हैं, intermuscular septa of the leg, वहाँ से इसका origin होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसका Insertion, इसको भी हम कंपेयर करके ही पढ़ेंगे। Lateral side of base of fifth metatarsal bone, इसमें क्या थी हमारे पास, ये भी मेटाटार्सल है M T. Lateral side of base of first, ये है lateral side of base of fifth, ठीक है। सो ये फर्स्ट मेटाटार्सल की बेस पे इसका Insertion हो रहा है, इसका lateral side of base of fifth metatarsal bone. और अगेन हमारे पास सेम इसकी Nerve supply है, superficial peroneal nerve. So nerve भी सेम सप्लाई कर रही है और हमारे पास Action भी सेम होगा, वो क्या है, evertor of the foot. Mean ये भी हमारे पास पिरोनियस ब्रेविस भी क्या करवाएगा, ईवर्जन ही करवाएगा। अब, अब इसका हम देख लेते हैं क्लिनिकल। क्लिनिकल में क्या है कि दोनों जो मसल हैं इनकी Nerve supply सेम है।
इन केस अगर हमारे पास सुपरफिशियल पेरोनियल नर्व की जो है वो इंजरी हो जाती है तो इन दोनों मसल्स का क्या हो जाएगा, पैरालिसिस हो जाएगा। सो, जब हमारे पास peroneal muscles का पैरालिसिस हो जाएगा तो कौन सी मूवमेंट का लॉस होगा हमारे पास, ईवर्जन का, ठीक है। मीन जो ईवर्टर हैं ओवरऑल हम इन दोनों को क्या कह सकते हैं, सेम Action है, सेम Nerve Supply है, तो peroneal muscles को बोलेंगे ईवर्टर, ठीक है। जब ईवर्टर्स का हमारे पास पैरालिसिस हो जाएगा तो हमारे पास क्या है, ईवर्जन मूवमेंट का लॉस हो जाएगा। ये थे हमारे पास सारे के सारे peroneal muscles. If you understand this video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.